मद्रप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान के भविश्य पर कयास लग रहे हैं। वीडियो जारी करते हुए कहा था कि मैं भाजपा कारे करता हूँ और जो भी जिम्मेदारी बिलेगी उसे पूरा करूँगा। यही नहीं, मीडिया से बाद में बात करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि मैं दिल्ली नहीं बलकि छिन्दवारा जा रहा हूँ। यहां कि साथों सीटे हम नहीं जी सके। मैं पहले भी कभी नहीं रहा, आज भी नहीं हूँ, बाद मैं भी नहीं रहूँगा। भारती जन्ता पार्टी के कारिकरता एक बड़े मिसन को पूरा करने के लिए काम करते हैं किसी पद के लिए नहीं और उस मिसन के माध्यम से जो काम मिलता है उसको हम मेहनत इमानदारी से करते हैं मैं दिली मैं दिली नहीं जाओंगा कल मैं जा रहा हूँ छिनवाला धा सातों विधान सभा की सीटे हम नहीं जीत पाए मेरा एक ही संकल्प है 29 की 29 सीटे हैं भारती जन्ता पार्टी जीते मज़प्रेस में CM शिवराज ने साफ कह दिया है कि हमारा लक्ष है भाजपा को 2024 में सभी 29 सीटे मद्दप्रदेश से जिता कर दी जाएं इस तरह शिवराज सिंग चौहान ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अब भी MP के सबसे बड़े निता हैं और वो बिना कोई मांग किये लोगसभा एलेक्षन में जुट गए है शिवराज सिंग चौहान की ये स्मार्ट स्ट्रटरजी मानी जा रही है जिसमें उन्होंने खुल कर कुछ नहीं कहा और संकेतों में अपनी दावेदारी भी जता दी अपने बयान में शिवराज सिंग चौहान ने कई बार PM मोदी के नितरत्व का जिकर किया और खुद को सौभाग दिशाली बताया इस तरह उन्होंने राजिस्थान में वसुंदरा राजे की तरह शक्ति प्रदशन जैसे चीजों से दूरी बना ली है और अपने काम को गिना रहे हैं यही नहीं शिवराज ने प्रदेश भर की बहनों को भी संबोधित करते हुए एक वीडियो शेयर किया है उन्होंने कहा कि बहनों फिर से दस ताली खा रही है लाडली बहना योजना की राशी फिर आपके खाते में डाली जाएगी इस तरह उन्होंने बताया कि वो आज भी प्रदेश के मुखिया ही हैं और बहनों के भाई और भाजे भाजियों के मामा बने रहेंगे मोधी जी हमारे नेता है और उनके साथ काम करने में हमने सदयवगर्व का अनुभव किया है इस तरह बहुत बारीक अंदाज में शिवराज सिंग चोहान ने खेल कर दिया और अपनी दावेदारी भी पेश की है उनकी सरकार की लाड़ी बहना स्कीम को भी जीट की वज़ा माना जा रहा है इसके अलावा मोधी की गैरंटी भी एक फेक्टर है ऐसे में शिवराज एक प्रबल दावेदार तो है ही और उने फिर से मौका मिल जाए तो कोई हैरानी नहीं होगी और अगर एक बार फिर उने मौका मिला तो वो पांच साल तक नहीं हिलने वाले झाले